Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपने YouTube channel I Q students point. Guys, जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे YouTube channel I Q students point पर पॉलिटिकल ऑनर्स के जो स्टूडेंट्स हैं सेकेंड ईयर की, उनकी क्लासेस स्टार्ट हैं और उनके तीन मेन कोर्स में से हमने मैक्सिमम सिलेबस कंप्लीट कर लिया है। सो, अभी जो हम पढ़ रहे हैं वो है कंपैरेटिव पॉलिटिक्स। कंपैरेटिव पॉलिटिक्स में हमने तीन यूनिट्स कंप्लीट कर ली है। सो, आप लोगों ने, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने मुझसे बोला था कि मैम आप पहले एक ही सब्जेक्ट कंप्लीट करवा दीजिए, बाकी जो है आप बाद में कंप्लीट करवा दिएगा। ठीक है, तो ऐसा है कि आज है हमारी क्लास फोर्थ यूनिट पर। फोर्थ यूनिट फोर टॉपिक्स में डिवाइड है, हम टू टू करके करेंगे। ठीक है, फोर्थ यूनिट है तुलनात्मक विश्लेषण के मुद्दे। इसमें संवैधानिक विकास और राजनीतिक अर्थव्यवस्था में तुलनात्मक अध्ययन करना है ब्रिटेन, ब्राजील, नाइजीरिया और चीन का। सो, आज की क्लास में हम ब्रिटेन और ब्राज़ील पढ़ेंगे, नेक्स्ट क्लास में हम नाइजीरिया और चीन पढ़ेंगे और ऐसे आपकी ये पूरी यूनिट कंप्लीट हो जाएगी। और साथ साथ में हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी देख लेंगे। ठीक है, फिर आपका ये सब्जेक्ट पूरा कंप्लीट हो जाएगा, आप इससे बिल्कुल फ्री हो जाओगे कि हाँ जी अब ये पूरा कंप्लीट हो चुका है। Okay, so let's start. सबसे पहले संवैधानिक विकास एक तुलनात्मक अध्ययन, कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट a comparative study के रूप में क्या है। देखो, संविधानों का जो ऐतिहासिक जो हिस्टोरिकल डेवलपमेंट है उसका तुलनात्मक विश्लेषण तुलनात्मक सरकार और राजनीति के प्रतिमान का एक अहम स्थान रखता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता है। और आधुनिक राष्ट्र का जो विकास है और लोकतंत्र की मजबूती है वो संविधान और संविधानवाद की नींव में शामिल हो गए हैं बहुत अच्छे से। संप्रभुता के भाव ने राष्ट्र राज्य की वैधता बढ़ा दी है और राष्ट्रवाद की धारणा के साथ साथ बहुत ज़्यादा मजबूती भी हो गई है। संप्रभुता को संविधान से समर्थन मिलता है और उसी तरीके से राष्ट्रवाद संविधान के ढांचे को मजबूती देता है। ठीक है, तो संविधान देश के कानून मूल का एक रिप्रेजेंट उसको करता है। संविधान जो है वो कानूनी जो मूल है उसको रिप्रेजेंट करता है और ये उन नियमों को रेखांकित करता है जो समुदायों को चलाने के आधार पर होते हैं, जो समुदाय को चलाने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। ठीक है, आज की जो दुनिया है उसमें ज़्यादातर देशों में एक केंद्रित दस्तावेज होता है जिसमें सभी या फिर ज़्यादातर नियम होते ही होते हैं। केवल कुछ ये देखो जैसे ऑस्ट्रेलिया, इजराइल या यूनाइटेड किंगडम में कई दस्तावेज एक साथ मिलकर संविधान बनाते हैं, अदरवाइज किसी में नहीं। ठीक है, एक साथ मिलकर ये सारे संविधान बनाते हैं। कभी कभार संवैधानिक दस्तावेज चाहे तो वो एक हो या बहुत सारे हों, संवैधानिक कानून के दूसरे स्रोत जैसे रीति रिवाज या धार्मिक नियम है, इन सब से भी जुड़े रहते हैं बहुत अच्छे से। संविधानवाद या संविधान ने आधुनिक राज्य को एक वैध और राजनीति के रूप में माना है और ए वी डाइसी कहते हैं कि संविधान प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से राज्य की संप्रभुता शक्ति के निर्वहन को प्रभावित करता है। ठीक है, वो कहते हैं कि संविधान प्रत्यक्ष रूप से भी और अप्रत्यक्ष रूप से भी राज्य की जो संप्रभु शक्ति है उसके निर्वहन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है। उसके साथ साथ संविधानवाद की जो तुलनात्मक राजनीति है वो आ, मतलब संविधानवाद का जो तुलनात्मक राजनीति का एक बहुत बड़ा अंग इसमें शामिल है। सी एफ स्ट्रॉन्ग ने ये बोला था कि तुलनात्मक राजनीति का विद्यार्थी उन संस्थाओं में दिलचस्पी रखता है जिनका गठन राज्य अपनी शांति और प्रगति के लिए करता है, जिनके बिना राज्य अपने आप को नहीं चला सकता। सी एफ स्ट्रॉन्ग बोलते हैं कि कंपैरेटिव पॉलिटिक्स का जो विद्यार्थी है वो उन इंस्टीट्यूशन जो है इंस्टीट्यूट जो है उनमें दिलचस्पी रखता है जिनका उदय हुआ है राज्य जिनका उदय राज्य अपनी शांति और प्रगति के लिए करता है, जिनके बिना स्टेट जो है वो अपने आप को बिल्कुल भी नहीं चला सकता। एक स्टेट को चलाने के लिए शांति और उसकी उन्नति, उसकी प्रगति बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसके बगैर कोई स्टेट नहीं चल सकता। ठीक है, उसके बाद बहुत सारे बहुत सारे फिलोसफर्स ने बोला है, तभी मैंने आप देखोगे कि मैम ने इतना सारा लिख दिया। ये मैंने आप लोगों को इसलिए बताया है, मेरा लिखने का मकसद है कि आपको मैं अलग अलग, देखो बोलने का तो इनका मतलब एक ही होता है सभी फिलोसफर्स का, लेकिन इनका तरीके अलग होते हैं लिखने के, तो मैंने इनके तरीके अलग लिखे हैं। बोली इन सब ने एक ही बात है। जैसे पिछली क्लास में मैंने आपको लास्ट में उपनिवेशवाद पढ़ाया था, तो उसमें भी उन्होंने बहुत सारे फिलोसफर्स ने पूंजीवाद में, समाजवाद में, सबने अपनी एक ही बात बोली, लेकिन अलग अलग अल्फाजों में। तो इसमें भी सबने एक ही बात बोली है अलग अलग अल्फाजों में। इसके साथ साथ संवैधानिक विकास का जो तुलनात्मक अध्ययन है और संविधानवाद का जन्म और एक हिस्टोरिकल डेवलपमेंट इन सदी में राजनीतिक व्यवस्थाओं और विभिन्न देशों की जो संस्थाएं हैं उनको समझने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और ये आप आप भी जानते हैं। ठीक है, संविधानवाद कानूनों की ना कि किसी व्यक्ति की सर्वोच्चता निहित करता है। और ये बात अपने जहन में बिठा कर रखो कि संविधान जो है वो कानूनों और अधिनियमों द्वारा स्थापित राजनीतिक व्यवस्था को संदर्भित करता है। इसमें कानून की ना कि किसी व्यक्ति की सर्वोच्चता निहित है, कानून की सर्वोच्चता निहित है, व्यक्ति की सर्वोच्चता निहित नहीं है। ठीक है, उसके साथ साथ आगे केसी हियर ने कहा कि संविधान पद का प्रयोग आमतौर पर दो अर्थों में होता है। पहला ये कि एक देश की सरकार की पूरी व्यवस्था का वर्णन करता है और दूसरा ये नियमों का समूह है जो सरकार को स्थापित, संचालित और शासित करता है। बहुत ईजी लैंग्वेज में मैंने आपको यहाँ लिखकर बताया है, साफ साफ जाहिर हो रहा है। पहला तो ये कि जो देश की सरकार है वो देश की सरकार की जो पूरा सिस्टम है उसका वर्णन करता है, और दूसरा जो है वो नियम का जो समूह है वो सरकार को स्थापित करता है, संचालित करता है, शासित करता है, ये सारी चीज़ें उसमें वो अच्छे से करता है। ठीक है, अब बात आती है ग्रेट ब्रिटेन की। अब हम बात करते हैं ब्रिटेन की। ब्रिटेन में देखो ग्रेट ब्रिटेन का मैंने यहाँ पे मैप भी लगाया है, फ्लैग भी लगाया है और एक तरीके से जो थोड़ा सा ये बता रहा है कि इसमें क्या क्या है, कौन कौन से देश है, कंट्रीज़ है, वो वाले मैप में मैंने आपको लगा के दे दिया है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि भाई ब्रिटेन में और चीज़ें आती क्या हैं। ठीक है, तो तुलनात्मक सरकार और राजनीति के जो विद्यार्थी हैं उनके लिए ब्रिटिश संविधान व्यवस्था को समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तुलनात्मक सरकार और राजनीति के जो विद्यार्थी हैं, कंपैरेटिव पॉलिटिक्स और कंपैरेटिव गवर्नमेंट के जो विद्यार्थी हैं उनके लिए ब्रिटिश संविधान व्यवस्था को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आधुनिक दुनिया में ब्रिटिश संवैधानिक व्यवस्था जो है वो सबसे ज़्यादा प्राचीन है, सबसे पुरानी भी मान सकते हो आप, सबसे ज़्यादा प्राचीन है। ब्रिटिश लोगों ने एक सबसे पहले ना ये खोज की कि बड़े राज्य को कैसे सफलतापूर्वक लोकतांत्रिक सिद्धांतों पर चलाया जाए, बल्कि उन्होंने उस सबसे पहले उन्होंने इन, मतलब लोगों के मन में एक लोकतांत्रिक संस्थाओं को भी बिठाया और संचालन किया कि उस राजनीतिक मानसिकता को उन्होंने उसमें पैदा कर दिया था। ठीक है, ब्रिटिश लोगों में थोड़ी आ, मतलब सहिष्णुता भी थी, जिनसे उन्होंने समाज को अपेक्षाकृत एक समान राजनीतिक रूप में आम सहमति और स्थायी बनाया था। इसके साथ साथ मतलब इसका मतलब मैं आपको ये बताती हूँ कि इसका मतलब ये नहीं है कि वो कोई भी वैचारिक भेद नहीं है। कंजर्वेटिव, लिबरल दोनों ही दलों के वैचारिक जो विचार जो थे वो अलग अलग ही थे। जब जाहिर है तब अलग थे, अब भी अलग है, आगे भी अलग ही रहेंगे, कोई सेम नहीं हो सकते। ये दोनों ही दल कोई अतिवादी कदम उठाने से बचते थे और यहाँ तक कि जो ब्रिटिश मतदाता थे इसके बड़े स्तर को बहुत ज़्यादा नकारते थे। इनफैक्ट वो तो कहते थे कि इसको ख़त्म ही कर दो। उसके साथ साथ ब्रिटिश संविधान अनोखा है क्योंकि ये अलिखित संविधान है, अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन है, ये याद रखिएगा। आगे इसकी विशेषताओं में मैं आपको पढ़ाऊंगी कि एक अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन है और इस पर आधारित संवैधानिक व्यवस्था उदाहरण है। ठीक है, उसके साथ साथ ब्रिटिश संविधान का अलिखित चरित्र जो है वो बहुत सारी असंगतियों को प्रतिबिंबित कर देता है। और ये सही है कि ब्रिटिश लोग अनुदार होते हैं, लेकिन वो यथार्थवादी भी होते हैं। उन्होंने प्रयास करने के लिए व्यवहारिक दृष्टिकोण अपनाए हैं और ब्रिटिश जो राजनीतिक संस्थाएं हैं उनका विकास हो रहा है, देश में बदल रही हैं सब चीज़ें और धीरे धीरे सब चीज़ें बहुत ज़्यादा ठीक होती जा रही हैं। ठीक है, उसके बाद है बाहरी बदलाव का अर्थ इजराइल और चैम्बरलेन के ग्रेट ब्रिटेन एम्पायर से आज के स्वतंत्र राष्ट्र के मुख्य कॉमनवेल्थ के रूप में बदलाव है। ठीक है, यहाँ पर यही बात बोली गई है कि ये जो बात यहाँ पर बताई गई है कि बाहर का जो बदलाव का अर्थ वो इजराइल और चैम्बरलेन के ग्रेट ब्रिटेन एम्पायर से आज के स्वतंत्र राष्ट्रों को मुक्त कॉमनवेल्थ के रूप में बदलाव से है। आंतरिक बदलाव में कोडेन के जो जमाने के हस्तक्षेपवादी थे उन्होंने राज्य से आज के सामाजिक सुरक्षा वाले राज्य के महत्वपूर्ण जो रूपांतरण है उसका उसकी चर्चा की है। उसके साथ साथ जो सामाजिक सुरक्षा और बड़े उद्योगों का राष्ट्रीयकरण के लिए बहुत बहुत बड़ा कदम उठा सकता है। उसके बाद सिक्सटीन अड़तालीस की प्यूरिटन क्रांति क्या थी कि एक ब्रिटिश घटना थी वो, और जिसने ब्रिटिश के जो ब्रिटेन थे उनके संवैधानिक विकास, उनका जो पूरा कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट था उसकी प्रक्रिया में कोई योगदान बिल्कुल भी नहीं दिया था। ब्रिटेन में संवैधानिक परिवर्तन की जो प्रक्रिया थी वो शांतिपूर्वक तरीके से थी और ब्रिटिश संविधान ने हमेशा अपने को बदलती परिस्थितियों के अनुसार ही ढाला और साथ में खुद को एक अवहेलना से बचा लिया था। ठीक है, उसके बाद ब्रिटिश संविधान व्यवस्था को सरकार के विज्ञान सरकार के विज्ञान को उसके अपरिमित योगदान का श्रेय देते हैं। ब्रिटिश संवैधानिक व्यवस्था को सरकार के विज्ञान को उसके अपरिमित योगदान का श्रेय देते हैं। बहुत इजी बात है, आप इसको समझने की कोशिश करो कि ब्रिटिश संवैधानिक जो पूरा ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम है उसको गवर्नमेंट का जो गवर्नमेंट का विज्ञान है उसको उसके अपरिमित योगदान का श्रेय दिया जाता है। ब्रिटिश संविधान को सभी संविधानों की जननी के रूप में जाना जाता है। स्टूडेंट, जननी होती है जन्म देने वाली माँ, ठीक है। तो एक तरीके से ब्रिटिश संविधान जो है, हमारा ब्रिटिश का कॉन्स्टिट्यूशन है, उसको सभी के संविधानों की जननी के रूप में देखा जाता है। एक तरीके से सभी के संविधान को यहीं से लिया गया है, ऐसा बताया जाता है, ठीक है। उसके साथ साथ ही दूसरे लोकतांत्रिक देशों में भी संविधान निर्माण को बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है। और ऐसा ब्रिटेन में हुआ कि जो प्रतिनिधि सरकार के सिद्धांत थे और संस्थाओं का सबसे पहला विकास हुआ था, और ब्रिटेन की द्विसदनीय जो एक दुर्घटना की उपज थी वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, ठीक है। उसके साथ साथ ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन मतलब जैसे ये मैंने यहाँ पर आपको इसलिए बताया है कि ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन सबसे पहले तो अनरिटन है, ये एक तरीके से। अब देखो, अब वो अनरिटन है तो अब आगे जब पढ़ाया जाएगा तो वो तो रिटर्न करके ही पढ़ाया जाएगा। स्टूडेंट्स हो, मैं टीचर हूँ, हम लोग तो रिटर्न करके ही पढ़ेंगे, हमने कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन लिखा था बैठ के जो हम नहीं कर पाएंगे, है ना। तो इसलिए इसको रिटर्न करा गया इस बच्चों को पढ़ाने के लिए। इसका मतलब ये नहीं है कि ये अनरिटन नहीं है, ये अनरिटन ही है, इसको लिखा नहीं गया है, ठीक है। उसके साथ साथ अब बात आती है ब्रिटिश संविधान की मुख्य विशेषताओं की। अब विशेषताओं की बात आती है तो सबसे पहले अलिखित संविधान ही आएगा, अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन। सबसे पहला है अलिखित संविधान। देखो, ये संविधान या सर्वोच्च कानून नियमों का एक अकेले दस्तावेज या फिर संबंधित दस्तावेज में सूचीबद्ध होना है और जो मुद्रित और जिल्दों में उपलब्ध होना चाहिए। भारत, अमेरिका जैसे कई देशों में लिखित संविधान है, ये आप जानते हैं। और ब्रिटेन का मामला एक अपवाद है क्योंकि ब्रिटिश संविधान अलिखित है। इसका ये मतलब नहीं है कि उनके पास कोई भी संवैधानिक दस्तावेज बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, ये दिमाग में रखिएगा। कुछ ऐतिहासिक जो चार्टर्स हैं, अधिनियम्स हैं, उनके जिनमें ब्रिटिश संवैधानिक व्यवस्था का मूलभूत सिद्धांत बताया गया है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको एक दो बता देती हूँ, जैसे समान मताधिकार कानून है, नाइनटीन ट्वेंटी एट में आया था, और वेस्टमिंस्टर अधिनियम नाइनटीन थर्टी वन में आया था, उन्नीस सौ ग्यारह में, नाइनटीन फोर्टी नाइन में संसदीय कानून बना था, ठीक है। ये सारी चीज़ें बहुत बहुत सारी चीज़ें हैं जो इसमें बनी थी और इनको एक तरीके से दिखाया गया कि यार ये चीज़ें अलग हैं और मतलब एक तरीके से इसको अलग दिखाती हैं ब्रिटिश के संविधान को। सेकंड है परंपरा केंद्रित संविधान, कन्वेंशन सेंट्रिक कॉन्स्टिट्यूशन। ये बोलता है कि ब्रिटिश संविधान कई परंपराएं, अधिनियम, चार्टर्स, इन सब से मिलकर बना है और ये चार्टर हिस्टोरिकल जो दस्तावेज है उसमें हस्तक्षेप और ब्रिटेन का सबसे बड़ा चार्टर है, ठीक है। मैग्ना कार्ट का महत्व जो है, मैग्ना कार्ट चार्टर जो था बारह सौ पंद्रह ईस्वी में आया था सबसे पहले, और उसके बाद उसके बाद क्या हुआ था कि मैग्ना कार्टा जो था बारह सौ पंद्रह में किंग जॉन द्वारा आ, मतलब एक तरीके से हस्ताक्षरित करा गया था, बताया गया था, उनको आगे बढ़ाया गया था, इस उनके सिग्नेचर हुए थे और ब्रिटेन का वो सबसे बड़ा चार्टर था, ठीक है। मैग्ना कार्ट का महत्व जो है संविधान की प्रस्तावना से संबंधित है कि राजा कानून के अधीन है और प्रजा की कुछ निश्चित स्वतंत्रता है जिसका उससे सम्मान करना चाहिए। उसके बाद है थर्ड, कानून का शासन। कानून का शासन है कि मतलब कैबिनेट अपने किसी भी विधायी प्रस्ताव का हाउस ऑफ कॉमन्स में अपने बहुमत के दम पर पास करती पास कर सकती है, ठीक है। उसके साथ साथ इसका अर्थ यह है कि जो सरकार जो कानून चाहे बना सकती है, इसलिए पूछना अनिवार्य हो जाता है कि कैसे लोगों के मूल अधिकार और आज़ादी सरकारों के मनमाने शासन से सुरक्षित रह पाते हैं। फोर्थ है राजनीतिक अर्थव्यवस्था, पॉलिटिकल इकोनॉमी। पॉलिटिकल इकोनॉमी में ये बताया गया है कि राजनीतिक अर्थव्यवस्था वाला जो पर्सपेक्टिव है वो पॉलिटिकल की एक इकोनॉमिक व्याख्या से संबंध रखता है और ये बहुत बड़े स्तर पर सामाजिक और वस्तुओं को एक आपूर्ति कराने के लिए भी केंद्रित करता है, ठीक है। अब देखते हैं, हमने देखो ब्रिटेन पढ़ लिया है, अब हम ब्राज़ील पढ़ेंगे कि ब्राज़ील में क्या बताया गया है, क्या नहीं बताया गया, ठीक है। ब्राज़ील की बात आती है तो देखो ब्राज़ील की कार्यपालिका, व्यवस्थापिका, न्यायपालिका, जुडिशरी, लेजिस्लेटिव और ये सब जो हैं वो उनके बीच शक्तियों के स्पष्ट विभाजन के साथ कानून के शासन पर आधारित एक लोकतांत्रिक अध्यक्षात्मक शासन की व्यवस्था की गई थी। एक संघ के रूप में एक संगठित ब्राज़ील जो है वो एक केंद्र सरकार और संघीय जिलों सहित सत्ताईस संघीय सरकारों से बना है। संघीय संविधान कई मानव और सामाजिक अधिकारों की गारंटी देते हैं, ठीक है। ये बात मैंने यहाँ पर अच्छे से आपको लिखकर बता दी है। संघीय संविधान कई मानव और सामाजिक अधिकारों की गारंटी देता है और ब्राज़ील में राजनीतिक व्यवस्था और कई दशकों की प्रयोगात्मक जो सरकार है उनकी एक विरासत है, लेकिन सही लोकतंत्र अपेक्षाकृत बिल्कुल नया है। इसने कई संकटों का सामना किया। एक कृषि उपनिवेश और दासता के गहरे प्रभावों वाले जो मूल से लोकतांत्रिक और समतावादी समाज बनाने की पूरी पूरी कोशिश करी।
उसके साथ साथ ब्राज़ील को आज़ादी पुर्तगालियों से अठारह सौ बाईस में स्पेनिश अमेरिका की तरह किसी बगावत के कारण नहीं बल्कि पुर्तगाली सम्राट के पुत्र के हुक्म से मिली थी, ये भी आप याद रखिएगा। पुर्तगाली राजा डी जोआओ चतुर्थ के पुत्र राजकुमार पेड्रो डी अल्कांटा ने अठारह सौ बयासी में स्वतंत्रता घोषित करी थी। इनके नाम आप याद रखिए, मैंने आपको बता दिए हैं। वैसे तो मतलब लिखना इतना ज़रूरी नहीं है, लेकिन मैंने आपकी नॉलेज के तौर पे आपको याद दिलाने के लिए बता दिए हैं कि आप चाहो भी तो अपने आंसर में इसको ऐड कर सकते हो, नहीं तो कोई इशू नहीं है, ठीक है। उसके साथ साथ राजकुमार अल्कांटा या राजा पेड्रो प्रथम अठारह सौ अड़तीस में उसके त्यागपत्र से पहले तक एक पहला सम्राट बना था और पूरे सात दशकों तक ब्राज़ील का एक साम्राज्य के रूप में शासन होता रहा और उत्तराधिकारी राज्यों ने राजाएं जो थे उन्होंने मजबूत केंद्रीय सत्ता का उपयोग किया था। इस प्रकार के जो शासन है उन्होंने भूभाग के विघटन को रोका और एक अनोखी व्यवस्था और राजनीतिक स्थिरता को बिल्कुल एक नई दुनिया के रूप में देखा था। अब बात करते हैं हम ब्राज़ील संवैधानिक विकास के इतिहास की, Brazil history of the constitutional development. अठारह सौ चौबीस का संविधान की हम बात करेंगे। उससे पहले एक छोटा सा इंट्रोडक्शन कि जैसे आप उसको लिख सको, मैं आपको बता देती हूँ कि जैसे संघीय ब्राज़ील का एक लोकतांत्रिक संविधान है जो वहाँ का सर्वोच्च कानून है और ये संघीय सरकार की कानून सत्ता का मुख्य स्रोत माना जाता है। ये ब्राज़ील सरकार और जो राज्यों के बीच, राज्यों और नागरिकों के बीच की कड़ी है ना, उसको खोजती रहती है। ब्राज़ील का संविधान आखिरी बार पाँच अक्टूबर उन्नीस सौ अठासी को संशोधित किया गया था। इसमें दो सौ पचास अनुच्छेद और दो सौ ग्यारह Uh, मतलब सॉरी दो हज़ार ग्यारह तक सड़सठ संशोधन किए जा चुके थे। ब्राज़ीली संविधान का इतिहास इस प्रकार है, किस प्रकार है मैं आपको बताती हूँ। अठारह सौ चौबीस का संविधान, अठारह सौ चौबीस का संविधान जो है, आज़ादी से पहले ब्राज़ील के पास कोई भी औपचारिक संविधान बिल्कुल भी नहीं था और ब्राज़ील ने सात अक्टूबर तक आराम से अठारह सौ बयासी को अपनी आज़ादी हासिल कर ली थी। लेकिन जो पुर्तगाल थे उन्होंने इसके पहले संविधान को ब्राज़ील की आत्ममुक्ति की फौरी प्रत्युत्तर के मतलब एक तेईस सितंबर अठारह सौ बाईस को अपना लिया था और सम्राट पेड्रो प्रथम ने संविधान लेखन की जो राजनीतिक प्रक्रिया है वो अठारह सौ तेईस में शुरू की थी और अठारह सौ चौबीस का इम्पीरियल संविधान इसको माना जाता है। उसके साथ साथ इस दौर में दो बहुत बड़ी घटनाएं हुई थी जिन्होंने ब्राज़ील की राजनीतिक समस्याओं को बढ़ा दिया था। पहले की पुर्तगाल ने बहुत बड़ी संख्या में आप्रवास अर्थात पुर्तगाली पार्टी अपने विशेष अधिकार अपने पास रखना चाहती थी और ब्राज़ील जनसंख्या का बड़ा हिस्सा श्वेत के डर से एक बिखरे बिखरते राज्य के विद्रोह का दौरान मानने जाने पर एक मतलब एक तरीके से उसको गुलाम बना लिया था। राजकुमार पेड्रो ब्राज़ील जमींदार और ब्राज़ीली पार्टी से समर्थित थे और पुर्तगाली और ब्राज़ील पार्टी दोनों के पास अलग अलग और अलग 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 मतलब नज़रिया था और अलग अलग गोल्स थे, ठीक है। ये बात भी इन्होंने यहाँ पर बहुत अच्छे से समझा रखी है अठारह सौ चौबीस के संविधान में।
उसके साथ साथ नया संविधान अठारह सौ चौबीस को स्वीकार किया गया। उसके बाद जब सब ये सब कुछ हो चुका था, फिर इस संविधान ने शक्ति के आ, मतलब एक तरीके से चार स्तंभ गिनाए थे: कार्यपालिका, राज्य परिषद, व्यवस्थापिका, आम सभा सीनेट और चैम्बर ऑफ डिप्टीज और न्यायालय पालिका की जो न्यायपालिका की जो अदालतें हैं वो, ठीक है। मध्यस्थ जो सम्राट से संबंध था बहुत अच्छे से। उसके बाद अठारह सौ चौंतीस का जो संशोधन द्वारा हुआ था बारह अगस्त को, उसमें उदार सुधारों के दौरान बहुत सारी चीज़ें देखी गई। उन्होंने प्रांतों को उनकी अपने लेजिस्लेटिव चैम्बर बनाने के लिए परमिशन दी और अठारह सौ सैंतालीस को इसको इसकी रचना हो गई थी, इसका सृजन हो गया था। उसके बाद अठारह सौ चौबीस का संविधान बहुत ज़्यादा पवित्र माना जाता है और इस संविधान ने कैथोलिक धर्म को राजधर्म बना दिया। इसी तरह इसने दूसरे धर्म को व्यक्तिगत रूप से पालन करने की अनुमति भी दे दी थी और इस संविधान ने दासों को ब्राज़ीली नागरिकता से बाहर कर दिया था। अब बात आती है अठारह सौ इक्यानवे के संविधान की, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अठारह सौ इक्यानवे। ब्राज़ील सम्राट जो है पीटर द्वितीय, उन्होंने अठारह सौ नब्बे अठारह सौ नवासी को सॉरी उन्होंने क्या करा था, सबसे पहले गद्दी से उन्हें उतार दिया गया था और ब्राज़ील राजतंत्र का जो देश है उन्होंने उसका मतलब एक तरीके से विरोध किया था। जैसे ही देश में एक नए राजनीतिक परिवर्तन हुए थे अठारह सौ चौबीस के टाइम, जो मैंने आपको पीछे बताया, उसमें संविधान को बिल्कुल बेकार माना जाने लगा था कि अब यार नहीं, ये काम का नहीं है, ये है, ये वो है। तो उसके साथ साथ क्या हुआ कि कोई भी अस्थायी संविधान नहीं था जो तुरंत प्रभावी हो सकता था। उसके साथ अठारह सौ नवासी में न्यायवादी और जो राजनीतिक के समूह थे उन्होंने संविधान लिखने की प्रक्रिया को शुरू किया और उस पार्ट को संशोधन चौबीस फरवरी को अठारह सौ इक्यानवे को एक संवैधानिक कांग्रेस के द्वारा हुआ था। इस संविधान को old republic constitution of अठारह सौ इक्यानवे के नाम से भी जानते हैं। ये आप याद रखिएगा स्टूडेंट्स, ये आगे आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में किसी एम सी क्यूज़ में भी आपसे पूछा जा सकता है कि old republic constitution of अठारह सौ इक्यानवे कब, ये बुक कब, किस टाइम और कौन से उस पर रखी गई थी, इस संविधान का जो नाम रखा गया था, ठीक है। इसके बाद ये जो रुई बारबोसा ने अठारह सौ इक्यानवे के संविधान के प्रारूपण एक बड़ी बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी और अठारह सौ इक्यानवे में ब्राज़ील के संविधान के रूप में इसे स्वीकार कर लिया गया था, बहुत अच्छे से इसको स्वीकार कर लिया। उसके बाद आता है संविधान की अहम विशेषताएं, मौलिक अधिकार और कर्तव्य, फंडामेंटल राइट्स एंड ड्यूटीज़ की बात हो रही है। अनुच्छेद पाँच कुछ निजी और सामूहिक अनुच्छेदों, अधिकारों और कर्तव्यों की गारंटी देता है। इस अनुच्छेद के अनुसार सभी लोग कानून के समक्ष समान हैं, बिना किसी भेदभाव के, चाहे ब्राज़ील हो या देश में रह रहे विदेशी हो या उनके जीवन का अधिकार हो, सुरक्षा संपत्ति का अधिकार हो, कुछ भी हो। अब आप बोलोगे कि मैम हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में तो आर्टिकल फाइव ये बात नहीं बोलता, तो आप ये यहाँ पर याद रखो कि आपके कॉन्स्टिट्यूशन की यहाँ बात नहीं हो रही है, यहाँ ब्राज़ील की बात हो रही है।
इनका जो अनुच्छेद पाँच है वो इन सब चीज़ों की इनको आज़ादी देता है बहुत अच्छे से। और इसके साथ साथ इसमें कुछ शर्तें भी बताई गई हैं कि इस संविधान की शर्त है कि इस मतलब पुरुष और महिला के समान अधिकार और कर्तव्य होंगे, और होगी कि किसी को भी कानून के सिवाय कुछ भी करने का करने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा, और किसी को प्रताड़ित नहीं किया जा सकता, उसके उसको किसी बिहेवियर को अगर वो किसी को नुकसान पहुंचा रहा है तो रोका जाएगा। वो कोई भी बिहेवियर कर रहा है, रास्ते में पागलपन मचा रहा है, खुश है, खेल रहा है, कुछ भी कर रहा है, उसको बिल्कुल नहीं रोका टोका जाएगा, ना आम जनता रोकेगी ना टोकेगी, उसकी अपनी लाइफ है, ठीक है। उसके साथ साथ अपराध के अधिकारों के लिए संपत्ति और मुआवजे और जो मॉरल उनके नुकसान होते हैं उनकी छवि को धूमिल करने के लिए अपराध के लिए एक अधिकार सुनिश्चित किए गए थे, और अंतकरण और विश्वास का अधिकार भी दिया गया था, धार्मिक पंथों का पालन करने का अधिकार दिया गया था, कानून की शर्तों के तहत नागरिक और बहुत सारे धर्म सहायता मतलब इन सब चीज़ों का बहुत अच्छे से इनको अधिकार दिया गया था। अब आप कहोगे कि मैम ये तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन से मिलता हुआ है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन से मिलता हुआ है क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इनसे ही ये चीज़ें ली गई हैं। अब बात आती है लोक प्रशासन और सामान्य प्रावधान की। Public administration and general provision कहते हैं कि संविधान का सातवां अध्याय राज्य के लोक प्रशासन और इसी अध्याय का भाग एक ब्राजील के प्रशासन समन्वय प्रावधान में है। अनुच्छेद सैंतीस कहता है कि सरकारी निकाय या सरकार के जो स्वामित्व वाले निकाय हैं वो चाहे संघ के हों या किसी भी शक्ति के हों, राज्य के हों, जिले के हों, नगर पालिका के हों, कहीं के भी हों, कार्यक्षमता के सिद्धांतों का पालन करेंगे, ठीक है। और थर्ड है कृषि और भूमि नीति और कृषि संविधान, ये जो सुधार है इसमें आपको ये बताया गया है कि आर्टिकल एक सौ चौरासी कहता है कि संघ को सामाजिक हितों के कारण कृषि संबंधी सुधार के लिए जो ग्रामीण संपत्ति अपना सामाजिक दायित्व नहीं निभा रही है, कृषि संबंधी ऋण या बांड के सहित और उचित मुआवजे के साथ हरण की शक्ति है और साथ ही उसका उपयोग करना कानूनी द्वारा परिभाषित किया गया है। ओके स्टूडेंट्स, सो आपका ब्रिटेन और ब्राज़ील मैंने कंप्लीट करा दिया है। नेक्स्ट क्लास में हम नाइजीरिया और चीन पढ़ेंगे और नेक्स्ट क्लास हमारी सिक्स फरवरी सैटरडे को होगी, उसमें हम क्वेश्चन आंसर्स भी देख लेंगे। इसको इस क्लास से लेके कोई क्वेश्चन हो, डाउट हो, सजेशंस हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स या हमारे टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं। So thanks for the watching and best of luck all.